हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं कि आप सभी अच्छे होंगे। मेरा नाम है अक्षय तुकाराम सूर्यवंशी और स्वागत है आपका हमारे इस YouTube channel my best reviews पर। दोस्तों, जब भी आप इंडियन मार्केट में कोई भी microwave oven परचेस करने जाते हैं तो आपके सामने चार ऑप्शंस अवेलेबल होते हैं: convection microwave oven, grilling microwave oven, OTG oven और solo microwave oven. इन चारों में से सबसे ज्यादा लोग आपको एडवाइस करते हैं कि आप कन्वेक्शन microwave oven के साथ जाएं, क्योंकि उसमें आपको काफी ज्यादा फीचर्स देखने को मिलते हैं। लेकिन दोस्तों, अगर आपको अपना पैसा बचाना है तो इस वीडियो को आपको एंड तक जरूर देखना चाहिए, क्योंकि जो लोग आपको रिकमेंड करते हैं कन्वेक्शन microwave oven के बारे में, उस microwave oven की हर एक को जरूरत नहीं होती है। क्योंकि कन्वेक्शन microwave oven अगर कोई परचेस करता है तो उसका सबसे बड़ा काम होता है बेकिंग, ग्रिलिंग, टोस्टिंग और रोस्टिंग। सो ये चार चीजों के लिए अगर कोई परचेस करता है तो कन्वेक्शन microwave oven परचेस करता है। लेकिन अगर आपको इन चारों चीजों की कोई जरूरत नहीं है, जैसे अगर आप बेकिंग नहीं करते हैं, ग्रिलिंग नहीं करते हैं, रोस्टिंग टोस्टिंग अगर आप नहीं करते हैं, तो फिर आपको कन्वेक्शन microwave oven परचेस करने की कोई जरूरत नहीं है। तो फिर इसकी जगह आपको solo microwave oven परचेस करना चाहिए। solo microwave oven में आप रीहीटिंग कर सकते हैं, डीफ्रोस्टिंग कर सकते हैं, यानी कि खाने को आप दोबारा से गर्म कर सकते हैं, और डीफ्रोस्टिंग यानी कि जो फ्रीजर के जो रेफ्रिजरेटर के जो फ्रीजर में खाना रखा होता है, जो, जो कि बर्फ से जमा हुआ होता है, जैसे कि सफल मटर हो गए या फिर चिकन हो गया, मीट हो गया, वेजिटेबल्स हो गए, सो इन सभी चीजों को डीफ्रोस्ट करने का काम करता है solo microwave oven. सो इन दो चीजों की हमें सबसे ज्यादा जरूरत होती है हमारी एवरीडे लाइफ में, इसलिए solo microwave oven हमारे लिए बेस्ट रहते हैं। अगर आपको बेकिंग, ग्रिलिंग, री टोस्टिंग और रोस्टिंग इन सबसे अगर आपको कोई लेना देना नहीं है तो solo microwave oven की सबसे खास बात एक ये होती है कि ये काफी ज्यादा सस्ते होते हैं। कन्वेक्शन microwave oven के कंपैरिजन में दस हजार रुपए कम इनकी प्राइस होती है। कन्वेक्शन microwave oven आपको पंद्रह सोलह हजार रुपए के आसपास मिलते हैं, वहीं solo microwave oven आपको पांच से छह हजार रुपए में मिल जाते हैं। सो, और तो और ये काफी ज्यादा पोर्टेबल होते हैं, इन्हें आप इजीली कैरी कर सकते हैं, एक जगह से लेकर दूसरी जगह आप इजीली इसे कैरी कर सकते हैं। और जो कन्वेक्शन माइक्रोवेव ओवन्स होते हैं उसमें आपको स्टीम क्लीन वाला यानी वेपर क्लीन वाला फीचर नहीं मिलता है, लेकिन solo microwave ovens में आपको वेपर क्लीन वाला फीचर मिलता है। सिर्फ वन पुश ऑफ बटन की हेल्प से आप ऑटोमेटिकली पूरे solo microwave oven को क्लीन कर सकते हैं। कन्वेक्शन microwave oven को अगर आपको क्लीन करना है तो आपको मैनुअली क्लीन करना पड़ता है। सो ये फायदे होते हैं solo microwave ovens का। और अगर आपको पैसा बचाना है, अगर आपको बेकिंग नहीं करनी है, टोस्टिंग, रोस्टिंग, ग्रिलिंग नहीं करनी है, तो फिर आपको solo microwave oven ही परचेस करना चाहिए। और अगर आपको करनी है तो फिर आप कन्वेक्शन microwave oven परचेस कर सकते हैं।
कन्वेक्शन माइक्रोवेव ओवन्स के ऊपर मैंने अलग से वीडियो बनाई है अपने इस चैनल पर, उस वीडियो को आप देख सकते हैं। लिंक आपको ऊपर आई बटन नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ दो सबसे बढ़िया सोलो माइक्रोवेव ओवन्स जो आपको मिलते हैं पैनासोनिक और आईएफबी ब्रांड की तरफ से। सो, इन दोनों भी माइक्रोवेव ओवन्स का हम कंपैरिजन करेंगे इस वीडियो में। आखिर में आपको ये पता चल जाएगा कि इन दोनों में से सबसे बेस्ट आपके लिए कौन सा रहेगा। वैसे दोनों भी बेस्ट हैं, लेकिन आ, आपके चॉइस के हिसाब से और आपकी डिमांड के हिसाब से आप ये डिसाइड कर सकते हैं कि इन दोनों में से आपको कौन सा परचेस करना चाहिए, और प्राइस के ऊपर भी ये डिपेंड रहता है। सो आइए इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं और दोनों को भी हम कंपेयर करते हैं। सबसे पहले अगर हम बात करें पैनासोनिक के सोलो microwave oven की, तो ये आपको 20 लीटर की कैपेसिटी में मिलता है, जबकि आईएफबी का solo microwave oven आपको 24 लीटर्स की कैपेसिटी में मिलता है। सो दो से लेकर तीन फैमिली मेंबर्स के लिए ये दोनों भी सोलो माइक्रोवेव ओवन्स एकदम सुटेबल हैं, यानी कि स्मॉल फैमिली के लिए ये दोनों भी माइक्रोवेव ओवन्स एकदम सुटेबल है। सेकंड पॉइंट की अगर हम बात करें तो ये दोनों भी जो माइक्रोवेव ओवन्स है वो आपको टच पैनल के साथ मिलते हैं विद डिजिटल डिस्प्ले। अब आइए हम बात करते हैं स्पेशल फीचर्स के बारे में। पैनासोनिक का जो सोलो microwave oven है उसमें आपको auto defrosting feature, reheating feature, vapour clean वाला फीचर, ऑटो कुक और टाइमर फंक्शन, ये सभी आपको स्पेशल फीचर्स इसमें आपको देखने को मिलते हैं। और आईएफबी के सोलो microwave oven में आपको auto defrost feature, delay start, reheating, 30 second express cook वाला फीचर, टाइमर फंक्शन और वेपर क्लीन, ये सभी इसमें आपको स्पेशल फीचर्स देखने को मिलते हैं। अगर हम बात करें चाइल्ड लॉक फीचर के बारे में, तो पैनासोनिक के जो सोलो microwave oven उसमें आपको चाइल्ड लॉक फीचर नहीं मिलता है, जो कि इसका एक छोटा सा ड्रॉबैक है, लेकिन आईएफबी के सोलो microwave oven में आपको चाइल्ड लॉक फीचर मिलता है। अगर हम बात करें प्राइस के बारे में, तो पैना, पैनासोनिक का सोलो microwave oven आपको छह हजार रुपये के आसपास मिलता है। आईएफबी का सोलो microwave oven आपको साढ़े छह हजार रुपये के आसपास मिलता है। सो प्राइसेस जो मैंने आपको अब अभी जो बताई हैं वो शायद आगे चलकर फ्यूचर में ऊपर नीचे हो सकती हैं। सो मैंने आपको जो है करंट प्राइस बताई है, और अगर आप इस वीडियो को 10 दिन 10 दिन बाद, 20 दिन बाद या फिर एक महीने बाद अगर आप देख रहे हैं तो शायद इसकी प्राइस चेंज हो चेंज हो चुकी होगी। सो, मैंने इन दोनों भी माइक्रोवेव ओवन्स की जो बाइंग लिंक्स है वो मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है। लिंक पर जाकर आप इनकी करंट या फिर लाइव प्राइस चेक कर सकते हैं। अगर हम बात करें वारंटी की, तो इन दोनों भी माइक्रोवेव ओवन्स पर ब्रांड आपको एक साल की वारंटी प्रोवाइड करता है।
Panasonic के जो solo microwave oven है उसके साथ आपको टर्न टेबल, रोटेटिंग रिंग और यूजर मैनुअल ये सभी एक्सेसरीज आपको मिलती हैं। लेकिन IFB के solo microwave oven के साथ आपको glass turn table, wire rack, user manual और वारंटी कार्ड ये सभी एक्सेसरीज आपको मिलती हैं। रही बात मेन पॉइंट्स के बारे में, तो इन दोनों भी माइक्रोवेव ओवन्स की बिल्ड क्वालिटी मुझे काफ़ी अच्छी लगी। इन दोनों को भी यूज़ करना काफ़ी आसान है। हीटिंग के मामले में भी ये दोनों भी माइक्रोवेव ओवन्स काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं। इन दोनों का भी अपीयरेंस काफ़ी अच्छा लगा मुझे और दोनों भी आपको वैल्यू फॉर मनी प्रोवाइड करते हैं। दोनों का परफॉर्मेंस भी काफ़ी अच्छा है। सो, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि इन दोनों में से आपको किसको परचेस करना चाहिए। दोनों के भी आफ्टर सेल सर्विस अच्छी है। सो, इन दोनों भी माइक्रोवेव ओवन्स की लिंक्स आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। लिंक पर जाकर आप इन्हें चेकआउट कर सकते हैं। So thanks for watching.